नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं BF INVESTMENT LTD के बारे में, जिनके आज ही रिजल्ट जारी हुए हैं। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं रिजल्ट्स को। आपके सामने रिजल्ट है, कंसोलिडेटेड आंकड़े दिए गए हैं मिलियन में। सबसे पहले हम रिजल्ट के फॉर्मेट को देख लेते हैं। सबसे लास्ट में जो कॉलम है वो जून बीस क्वार्टर के रिजल्ट हैं। सेकंड नंबर पर जो कॉलम है वो मार्च इक्कीस क्वार्टर के रिजल्ट हैं और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो हैं जून इक्कीस क्वार्टर के रिजल्ट। बात करते हैं हम सबसे पहले third number point total income की। जून बीस क्वार्टर में इनकम थी उनतालीस मिलियन की, मार्च इक्कीस क्वार्टर में ये हुई सैंतीस मिलियन की और जून इक्कीस क्वार्टर में इनकम रही इक्यावन मिलियन की। तो जून बीस क्वार्टर से जून इक्कीस क्वार्टर यानी कि ईयर ऑन ईयर में देखते हैं तो हमें टोटल इनकम में वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यानी कि मार्च इक्कीस क्वार्टर से जून इक्कीस क्वार्टर में, तो यहाँ भी हमें इनकम बढ़ते हुए दिखाई दे रही है। अब हम बात कर लेते हैं टोटल एक्सपेंसेस के सबसे नीचे दिए गए हैं। तो जून बीस क्वार्टर में एक्सपेंसेस रहे नौ मिलियन के, मार्च इक्कीस क्वार्टर में ये हुए इकतीस मिलियन के और जून इक्कीस क्वार्टर में जो एक्सपेंसेस रहे वो रहे सात मिलियन के। तो जून बीस क्वार्टर से जून इक्कीस क्वार्टर यानी कि ईयर ऑन ईयर में देखें तो हमें एक्सपेंसेस में कमी होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यानी कि मार्च इक्कीस क्वार्टर जून इक्कीस क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें एक्सपेंसेस काफ़ी ज़्यादा घटते हुए नजर आ रहे हैं। तो ईयर ऑन ईयर में अगर हम देखते हैं तो हमें इनकम बढ़ती हुई नजर आ रही है, जबकि एक्सपेंसेस में हमें कमी होती हुई दिखाई दे रही है। अब हम बात कर लेते हैं प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट की। तो सबसे पहले हम देखते हैं eighth number point profit oblique loss before tax को। तो जून बीस क्वार्टर में सैंतालीस मिलियन के लॉस थे, मार्च इक्कीस क्वार्टर में ये दो हज़ार सात सौ उन्यासी मिलियन के प्रॉफिट में कन्वर्ट हुए और जून इक्कीस क्वार्टर में चार सौ बावन मिलियन के प्रॉफिट रहे। तो अगर बात करते हैं जून बीस क्वार्टर से जून इक्कीस क्वार्टर यानी कि ईयर ऑन ईयर में प्रॉफिट बिफोर टैक्स की, तो हमें काफ़ी ज़्यादा वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यानी कि मार्च इक्कीस क्वार्टर से जून इक्कीस क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें प्रॉफिट बिफोर टैक्स घटते हुए नजर आ रहे हैं। अब हम देख लेते हैं नेट प्रॉफिट को यानी कि टेंथ नंबर पॉइंट सबसे नीचे दिया गया profit oblique loss after tax. तो जून बीस क्वार्टर में पैंतीस मिलियन के लॉस थे, मार्च इक्कीस क्वार्टर में दो हज़ार अस्सी मिलियन के प्रॉफिट हुए और जून इक्कीस क्वार्टर में तीन सौ बत्तीस मिलियन के प्रॉफिट रहे। तो जून बीस क्वार्टर से जून इक्कीस क्वार्टर यानी कि ईयर ऑन ईयर में देखते हैं तो हमें प्रॉफिट में एक हज़ार सैंतीस प्रतिशत की वृद्धि ईयर ऑन ईयर में होती हुई दिखाई दे रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यानी कि मार्च इक्कीस क्वार्टर से जून इक्कीस क्वार्टर में, तो यहाँ पर जो नेट प्रॉफिट है वो हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में घटते हुए दिखाई दे रहे हैं। ओवरऑल रिजल्ट्स को देखते हैं तो कंपनी का ईयर ऑन ईयर परफॉर्मेंस काफ़ी बेहतर होता हुआ दिखाई दे रहा है। कंपनी के ईयर ऑन ईयर अगर हम प्रॉफिट को देखते हैं तो काफ़ी ज़्यादा वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। धन्यवाद।